जय श्री कृष्णा। तो आज की वीडियो में हम आपको dwarka धाम के दर्शन कराने वाले हैं और उसी क्रम में हम आपको सबसे पहले लेकर जाएंगे श्री द्वारकाधीश के मंदिर। सामने की तरफ आप जो चौराहा देख रहे हैं इसे कहा जाता है तीन बत्ती चौराहा और इससे कुछ दूरी पर है श्री द्वारकाधीश का मंदिर। तो यहाँ से हम आपको लेकर चलते हैं श्री dwarkadhish Mandir की ओर। तो फाइनली अब हम पहुँच चुके हैं द्वारकाधीश के मंदिर के लगेज काउंटर पर। तो यहाँ पर हम अपना सारा सामान जमा कराने वाले हैं और उसके बाद मंदिर में दर्शन करने के लिए जाने वाले हैं। यहाँ पर आपको अपना सारा सामान जमा कराना होता है क्योंकि मंदिर के अंदर वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी नहीं की जाती है। तो यहाँ पर आप अपना मोबाइल, कैमरा, जो भी आपका डिजिटल सामान है उसे जमा करा दें और उसके बाद ही मंदिर दर्शन के लिए जाएं। तो हम भी मंदिर दर्शन के लिए जाने वाले हैं और मंदिर दर्शन करने के बाद हम आके आपको वीडियो में फिर से ज्वाइन करेंगे। मंदिर के अंदर जाकर हमें भगवान shree krishna के राजा रूप में दर्शन प्राप्त हुए और बड़ी ही सुखद अनुभूति का अनुभव हुआ। तो इस सौभाग्य का लाभ उठाने के बाद अब हम आ चुके हैं मंदिर से बाहर और इसी क्रम में अब हम आपको लेकर आए हैं Gomti Ghat. सामने ही आपको पवित्र गंगा, Gomti ganga दिखाई पड़ रही है और काफ़ी सारे लोग इस गंगा में स्नान करने के बाद मंदिर में दर्शन के लिए जाते हैं। तो आप देख पा रहे हैं सामने ही आपको Gomti ganga दिखाई दे रही है और ये जो सेतु आपको दिखाई दे रहा है इसे कहते हैं sudama setu. Sudama setu का प्रयोग करके आप Gomti ganga के एक छोर से दूसरे छोर तक जा सकते हैं और pandav द्वारा बनाए गए पांच कुओं के दर्शन कर सकते हैं और dwarka के बीच के लिए भी जा सकते हैं। तो Gomti Ghat पे आपको काफ़ी सारी चहलकदमी देखने को मिल रही होगी और अब हम आपको इसी क्रम में दिखाने वाले हैं। सामने की तरफ आपको मंदिर दिखाई दे रहा होगा, इसे कहते हैं समुद्र नारायण जी का मंदिर। और Gomti ganga जाकर उसी पॉइंट पर अरब सागर में मिल जाती है। काफ़ी सारे आपको यहाँ पर ऊँट भी खड़े दिखाई देंगे, तो यहाँ पर आके आप ऊँट की सवारी भी कर सकते हैं। ऊँट की सवारी करने के लिए आपको यहाँ पर पचास रुपये पर पर्सन के हिसाब से पे करने होते हैं। समुद्र नारायण मंदिर के बराबर से ही पैदल चलकर सनसेट पॉइंट और Bhadkeshwar mahadev मंदिर के लिए जा सकते हैं। dwarka धाम की बात करें तो ये हिंदू धर्म के चार धामों में से एक धाम है। dwarka नगरी को भगवान shree krishna ने आज से पाँच हज़ार वर्ष पहले बसाया था, जो कि उनके वैकुंठ धाम जाने के बाद समुद्र में समा गई और कहा जाता है आज भी पुरानी dwarka समुद्र के नीचे कहीं स्थित है।
Gomti Ghat पर आप काफ़ी सारी वाटर एक्टिविटीज़ भी कर सकते हैं। तो चलिए अब हम आपको इसी क्रम में लेकर चलते हैं sudama setu के दूसरे छोर पर, जिधर आपको पांडवों द्वारा बनाए गए पांच कुओं के दर्शन होते हैं। तो सामने ही आप पांडवों द्वारा बनाए गए पांच कुएं देख पा रहे होंगे। इनमें आज भी आपको पानी देखने को मिलेगा और कहा जाता है कि इनका पानी पीने में मीठा होता है। तो सामने की तरफ आप पांच कुओं को देख पा रहे होंगे और अब हम आपको दिखाने वाले हैं कुएं के अंदर आज भी आपको पानी देखने को मिल जाएगा। तो नीचे की तरफ आप देख सकते हैं कुएं में आज भी पानी है। तो सामने की तरफ आपको dwarkadhish Mandir के दर्शन हो रहे हैं और इस टाइम हम खड़े हुए हैं sudama setu के दूसरी तरफ। Gomti Ghat पे आपको काफ़ी रौनक देखने को मिल जाएगी। शाम का टाइम हो रहा है, काफ़ी सारे लोग अब Gomti Ghat पर आ चुके हैं और अब हम आपको इसी क्रम में लेकर जाने वाले हैं dwarka beach की तरफ। तो बीच में काफ़ी सारी बेंचेस आपको देखने को मिल रही हैं, तो आप यहाँ बैठकर रिलैक्स फील कर सकते हैं और काफ़ी अच्छा व्यू आता है यहाँ पर। तो यहाँ पर आप थोड़ी देर रिलैक्स करने के बाद dwarka beach की तरफ जा सकते हैं। तो चलिए अब हम आपको आगे लेकर चलते हैं dwarka beach की तरफ। dwarka beach जाते हुए हमें बीच में ये छोटे-छोटे घर देखने को मिले हैं। लोगों ने अपनी मनोकामनाएं पूरी करने के लिए यहाँ पत्थर के घर बनाए हैं, जैसे कि shree krishna आकर इनमें स्वयं ही जान फूंक जाएंगे। तो फाइनली अब हम आ चुके हैं dwarka beach की तरफ। काफ़ी अच्छा व्यू आ रहा है और सामने की तरफ आपको अब थोड़ी भीड़ देखने को मिल जाएगी, जैसा कि शाम का टाइम हो रहा है और सूरज आपको ढलता हुआ दिखाई दे रहा है। तो आइए चलते हैं dwarka beach की तरफ और इसे एक्सप्लोर करते हैं। तो काफ़ी अच्छा व्यू यहाँ देखने को मिला। हल्की हल्की लहरें आकर किनारों से टकराती हुई दिखाई दे रही हैं और सूरज मानो ऐसा लग रहा है जैसे समुद्र में डूब जाएगा। तो सामने की तरफ आपको अब समुद्रनारायण मंदिर दिखाई दे रहा होगा और ये वही पॉइंट है जहाँ पर gomti ganga आकर अरब सागर में मिल जाती है। सामने की तरफ आपको लाइट हाउस भी दिख रहा होगा। थोड़ी देर में हम लाइट हाउस के बराबर में जो सनसेट पॉइंट है वहाँ आपको लेकर जाने वाले हैं। और अब हम आ चुके हैं समुद्रनारायण मंदिर की तरफ। थोड़ी देर पहले हम थे सामने उस पॉइंट पर और अब हम खड़े हुए हैं समुद्रनारायण मंदिर के जस्ट बराबर में और ये नीचे आपको एक क्रैब महाराज के दर्शन हो रहे हैं।
और यहीं पर हमें ये नंदी भगवान यहाँ पर किनारे पर बैठे हुए मिले, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। और ऊपर की तरफ आप देखेंगे ये समुद्र नारायण मंदिर आपको दिखाई देगा। इसी क्रम में अब हम आपको लेकर चलने वाले हैं समुद्र नारायण मंदिर से सनसेट पॉइंट और भड़केश्वर महादेव मंदिर की ओर। तो नीचे की तरफ आपको समुद्र की लहरें हल्की हल्की आकर किनारों से टकराती हुई दिखाई दे रही हैं। यहाँ पर काफ़ी सारे लोग शाम के टाइम जो कि dwarka दर्शन के लिए आते हैं, अपना समय बिताना पसंद करते हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं सनसेट पॉइंट की तरफ। सामने ही आपको लाइट हाउस दिखाई दे रहा है, तो हमें लाइट हाउस के बराबर में ही सनसेट पॉइंट के लिए जाना है। जैसा कि हम अब सनसेट पॉइंट पहुंचने वाले हैं, सामने आपको सूरज ढलता हुआ दिखाई दे रहा होगा। और अब हम फाइनली आ चुके हैं सनसेट पॉइंट। काफ़ी सारे लोग यहाँ सूरज ढलने का पिक्चर अपने मोबाइल और कैमरा में निकाल चुके हैं और हमने भी उसे कैप्चर किया और उसके बाद आगे बढ़ गए भड़केश्वर महादेव मंदिर की ओर। तो थोड़ी सी दूरी चंद कदम चलने के बाद हम पहुंच जाते हैं भड़केश्वर महादेव मंदिर, जो कि यहाँ से थोड़ा ही दूर पड़ता है। इसी क्रम में अब हम पहुंच चुके हैं भड़केश्वर महादेव मंदिर। तो सामने आपको शिवलिंग रूप में भड़केश्वर महादेव मंदिर के दर्शन हो जाते हैं। ये मंदिर मानसून के टाइम पूरी तरह समुद्र में समा जाता है, या यूं कहें कि भगवान शिव का जलाभिषेक करके समुद्र स्वयं ही वापस जाता है। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा व्यू मिलता है और आप आकर यहाँ पर अपना थोड़ा टाइम बिता सकते हैं और भगवान शिव के दर्शन कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा मंदिर हमें यहाँ पर देखने को मिला, जिसका निर्माण कार्य चल रहा था और इस मंदिर का जो डिज़ाइन बनाया गया है वो एक भगवान शिव की शिवलिंग के रूप में बनाया जा रहा है। तो हमने यहाँ पर काफ़ी सारा अपना टाइम स्पेंड किया और भगवान शिव के दर्शन करने के बाद एक अलग ही अनुभूति का एहसास हुआ और उसके बाद हम यहाँ से निकल पड़े dwarka के बाज़ार में। तो वहाँ चलकर हम आपको यहाँ से ज्वाइन करते हैं। अब हम पहुँच चुके हैं dwarka के बाज़ार में। बहुत अच्छी रौनक आपको यहाँ देखने को मिल जाती है। तो gujrat की पटोला साड़ी काफ़ी फेमस है और आज हम उसको यहाँ से परचेज़ करने वाले हैं। गुजराती लहंगे भी आपको यहाँ से मिल जाते हैं। तो हम पूरे दिन बाज़ार घूमने के बाद अब रात में आ गया है टाइम पेट पूजा का। तो अब हम आनंद उठाने आए हैं काठियावाड़ी थाली का, जो कि हमें पड़ी है सिक्सटी फाइव रुपीज़ की। इसमें आपको अनलिमिटेड फूड मिल जाता है। अब पेट पूजा करने के बाद हम निकल चुके हैं सैर पर dwarka की। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।